अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Afreenkerosayi। आज हम बनाने वाले हैं hyderabadi mutton mahi khaliya। Hyderabad में भाई शौक़ से पसंद करते हैं खाना, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। खोपरा हमने लिया है आधा कप बराबर, फली भी ले लेंगे आधा कप, इमली लिए है हमने वन बंच बराबर, मटन लेंगे आधा किलो, हड्डियों के साथ लें। तिल हमने ली है आधा कप बराबर, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेंगे दो टेबल स्पून, प्याज ले लेंगे एक छोटी, हरी मिर्च कोतमीर करियापाक ले लेंगे, हल्दी मिर्ची नमक ले लेंगे, ज़ीरा धनिया पाउडर ले लेंगे और ले लेंगे बघार के लिए कलौंजी हाफ टी स्पून, वन टीस्पून ज़ीरा, आधा टीस्पून राई और करी पत्ते पाँच से छः। मटन हमने रवाज के साथ लिया है और मटन रवाज के साथ लेंगे तो mahikhaliya अच्छा। कुकर चढ़ा देंगे। अब क्या करेंगे, खोपरे को रोस्ट कर लेंगे। आधा कप बराबर खोपरा है ये, इसको अच्छे से रोस्ट कर लें। खोपरा अच्छे से भुन गया है, अब इसको निकाल लेंगे। अब उसी कुकर में फली ऐड करूंगी, फली को भी अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। अब फली का क्या है, फली को रोस्ट करने के बाद हम इसका छिलका निकालें या ना निकालें, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तिल भी हमें रोस्ट करनी है। मेजरमेंट के हिसाब से तीन टेबलस्पून तिल है ये। तिल भी रोस्ट कर लें। देखिए तिल अच्छे से रोस्ट हो गई है। अब उसी कुकर में ऐड करूँगी दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। तेल ऐड करने के बाद प्याज को तल लेंगे। लाइट पिंक कलर आए तक तल लेने का है। प्याज हमारी अच्छे से तल चुकी है, निकाल लेंगे। अब इन दो चीज़ों को मिक्सी जार में डाल के फाइन सा पेस्ट बना लूँगी। देखिए पानी की मदद से पेस्ट बनाएं इस तरह। अब रखूँगी साइड में, वही कुकर में ऐड करूँगी तेल आधा कप बराबर। तेल की क्वांटिटी ज़्यादा रखिएगा, कोई से भी मसालों के सालन में तेल की क्वांटिटी अच्छी रहती तो ही मज़े का दिखता सालन। राई हमने ऐड किया है, ज़ीरा हमने ऐड किया है, कलौंजी हमने ऐड की है। कलौंजी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता mahikhaliya में। अब तीन चीज़ों को भी अच्छे से रोस्ट कर लें। उसी के साथ दस से बारह हमने करियापा के पत्ते ऐड करने हैं। करियापाक से बहुत अच्छी खुशबू आती है mahikhaliya में। मटन भी हमने इसी स्टेज में शामिल करना है। अब मटन का कलर चेंज होए तक अच्छे से भून लूँगी। मटन का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। अब इसी स्टेज पे आप डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट हाफ टी स्पून। अब अदरक लहसुन की भी कच्ची बू जाने तक हमें भुनना है। अदरक लहसुन अच्छे से भुन गया है, पानी तेल भी अच्छे से रिलीज़ हो गया है। अब इस स्टेज पे लाल मिर्ची, हल्दी और नमक ऐड करेंगे। लाल मिर्ची हमने ली है टू टेबलस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और नमक वन टीस्पून लिए, या फिर आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें। अब इस स्टेज पे पानी ऐड करूंगी आधा कप बराबर। इसको सीटी दे दूंगी, तीन सीटी गोश्त हमारा गलने के लिए। गोश्त गला लेंगे तो हम जब मसाले डालेंगे ना तो भुनते वक्त नीचे चिपकता नहीं और गोश्त भी अच्छे से गला हुआ रहता ना तो फिर सीटी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती बाद में।
अब ये मसाला हमने शामिल कर देना है सारा। अब बचा मसाला भी हमने इसमें ऐड करना। अब अच्छे से भून लेंगे मसालों को गोश्त के साथ ताकि हमारी mahikhaliya में कच्ची बो नहीं आए। देखिए तेल अच्छा रिलीज़ हो गया है। पाँच से दस मिनट तक मैंने भून लिया था। अब इस स्टेज पे ऐड करूँगी हरी मिर्च, कोतमीर, करिया पाक, इमली जो हम लिए थे ना, पल्प निकाल के ऐड कर देंगे। ज़ीरा, धनिया भी इस पाउडर शामिल कर देंगे। वन टीस्पून धनिया और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। अच्छे से भुनने के बाद पानी ऐड करूँगी। दो गिलास भर के पानी शामिल करें। जैसा खोरमे की कंसिस्टेंसी रहती है उसी तरह रखने का है। अब क्या करेंगे, पानी अच्छे से साइडों से डाल के औंटने के लिए रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम टू लो हीट पे लिड लगा के। तो ये लीजिए गर्मा गर्म हमारा mahikhaliya बन के तैयार है। बहुत ही Authentic dish है, हर हैदराबादी के घर में ये बनाई जाती है। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।